हेलो दोस्तों, welcome technical Anis में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने एक वीडियो लाया हूं जिसका टॉपिक है कि आपके पास जो नए अपडेट है आईमो का, वो आप कैसे आप उसे अपडेट कर सको और नए अपडेट का आप लुत्फ़ और लाभ कैसे उठा सको। तो मैं आपको इस टॉपिक के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो गाइस आप स्टेप बाय स्टेप करके देखें और मैं आपको दिखाऊंगा कि आपका जो पुराना वर्जन था, जो पुराना, आ, जो आईमो था, आपको क्या करना चाहिए, उसे अनइंस्टॉल मार देना चाहिए या फिर उसे रहने देना चाहिए या फिर उसी के साथ मार्च करना चाहिए। और साथ में आपको कहाँ मिलेगा ये अपडेट, क्योंकि आपको ये playstore में अभी नहीं आया है ये अपडेट। ये अपडेट आपको एक महीना के बाद ही लगभग आपको playstore में मिलेगा, क्योंकि ये ट्रायल पर है। तो आप ये ट्रायल का मज़ा ले सकते हो और अच्छे से आप वॉइस क्लब जो वॉइस रूम है उसको मैनेजमेंट कर सकते हो, वो भी आसानी के साथ, क्योंकि इसमें जो फीचर्स है आपको देखकर आपका दिल खुश हो जाएगा गाइस। तो आप हमारे वीडियो के साथ एकदम बने रहे और अब मैं आपको एक स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा कि आप ये अपडेट kaise kare और ये अपडेट कैसे किया जाता है, आप अपनी आईमो से kaise kare, साथ में टेलीग्राम से ये अपडेट कैसे निकालें, वो सब कुछ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूँ। तो गाइस हमारे वीडियो के साथ बने रहें और कहीं ना जाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन दबाना होगा, तभी जाकर मैं आपको कुछ बताऊंगा, ताकि जो मेरे अगले वीडियोज भी आएंगे वॉइस क्लब से रिलेटेड, कि वॉइस क्लब का जो न्यू पॉलिसी है इससे रिलेटेड मैं अगला वीडियो बनाने वाला हूं। तो आपको यहाँ पर ये जो सब्सक्राइब करेंगे तो फिर क्या होगा कि आपको जो भी वीडियो मैं बनाऊंगा वो आप तक फ़ौरन पहुंच जाएगा और आप उसको देखकर उससे मतलब उससे फ़ायदा उठा सकते हो गाइस। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए गाइस, आज मैं आपको बताता हूं कि जो न्यू अपडेट आया है आईमो का, आप उसे कैसे इंस्टॉल करो, वो आपको कहाँ मिलेगा अपडेट। तो आपको मैं बता दूं कि आपको यूट्यूब को ओपन करना होगा। तो चलिए मैं आपको ओपन करता हूं। जो आप देख सकते हैं, जो भी मेरे चैनल पे जो भी वीडियो है उसके डिस्क्रिप्शन में मुझ आपको दिखने को मिलेगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में आपको एक टेलीग्राम का चैनल दिया हुआ है, साथ में आपको technical Anis big group link है। तो आपको दोनों जगह आपको जो भी न्यू अपडेट है वो आपको मिल जाएगा गाइस। तो आप स्टेप बाय स्टेप करके फॉलो करें और मैं आपको दिखाता हूं कि आपको न्यू अपडेट kaise करना है, क्या करना है, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो गाइस जो पुराना आपका जो आईमो था आपको अनइंस्टॉल कर देना पड़ेगा। सबसे पहले करना पड़ेगा कि अभी आपको आईमो अनइंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको टेलीग्राम अगर आपके पास है तो मैं दिखाता हूँ टेलीग्राम से आप डाउनलोड कैसे करो। तो चलिए फर्स्ट में आपको टेलीग्राम का ऑप्शन है, तो चलिए मैं टेलीग्राम पर क्लिक करता हूँ। ओके, अगर आपके पास टेलीग्राम है तो मैं टेलीग्राम के ऑप्शन पर क्लिक करके दिखाता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर टेलीग्राम का इंटरफेस ओपन हो चुका है। फिर आपको व्यू इन टेलीग्राम, अगर आपके पास टेलीग्राम नहीं है तो आप डाउनलोड कर लें, या फिर आप यहाँ पर अगर है तो यहाँ पर व्यू इन टेलीग्राम पे फिर मैं वो मेरे चैनल पे चला जाएगा, फिर वहाँ से आप आईमो डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइज़ मैं पहला फर्स्ट जो स्टेप है, आप पहला तरीका जो है मैं आपको बताता हूँ कि दोनों इस तरीके से मैं बताऊँगा कि आप imo update kaise kar सकते हो। तो व्यू इन टेलीग्राम में मैं चलता हूँ गाइज़। तो देखिए मेरा पेज ओपन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो आईमो एक पी के है fifty seven M B, fifty seven point six M B का है। तो आपको ये डाउनलोड कर देना है गाइज। तो ये राउंड होते रहेगा, उसके बाद ये आपको फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगा गाइज। तो यहाँ पर ऐसे राउंड होते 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 फिर कुछ देर के बाद आपको फाइल मैनेजर में जब ये पूरा पूर पूरी तरह से राउंड हो जाएगा, फिर ये क्या होगा कि आपके फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगा। फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि फाइल मैनेजर में जो आपका सेव है, आम, आपका जो imo update वर्जन जो आपको एक, आ, मतलब बहुत पहले playstore में आने से पहले पहले जो आपको मिल रहा है वो आपके टेलीग्राम फाइल में कहाँ पर सेव है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा प्रूफ करके, साथ में दिखाऊंगा कि आपको इंस्टॉल करना कैसे है। तो यहाँ पर मैं इसे डाउनलोड होने दे देता हूँ, कुछ देर लगेगा फिर ये डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको थोड़ा बैक कर देता हूँ। ओके, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ दूसरा वे जहाँ से आप बिग ग्रुप आईमो का जो बिग ग्रुप है आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो गाइस। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ आईमो के बिग ग्रुप। सेकंड नंबर पे है technical Anis big group. तो मैं इस बिग ग्रुप को ज्वाइन कर लेता हूँ। ओके, मैंने इस पर क्लिक किया। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ऑप्शन बिग ग्रुप ज्वाइन करने का ऑप्शन। तो यहाँ पर देख सकते हैं technical Anis big group है, आप इसको ज्वाइन कर लें। ओके, उसके बाद आपको किस ईमो से ज्वाइन करना है, तो फर्स्ट ईमो मेरा जो रियल ईमो है मैं उससे ज्वाइन कर लेता हूँ। फिर उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मैंने ज्वाइन कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको ग्रुप स्पेस में जाना है। ग्रुप स्पेस में जाने के बाद जो फर्स्ट में आप देख सकते हैं वही चीज़ जो आपको टेलीग्राम में देखने को मिल रहा है वो यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। तो गाइज़ यहाँ से भी आप इंस्टॉल कर, यहाँ से आप डाउनलोड कर लें। तो यहाँ पर भी आप ओके कंटिन्यू करके डाउनलोड कर दें। तो गाइज़ देखिए यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। तो यहाँ पर आपको यहाँ से इंस्टॉल बिल्कुल नहीं करना है गाइज़। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये मेरा ये डाउनलोड हो चुका है। अब मैं आपको दिखाऊंगा। ओके, और फिर मैं चल दिखाता हूँ कि आपका जो टेलीग्राम से आपने डाउनलोड करने दिया था वो डाउनलोड हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए मैं टेलीग्राम अपने चैनल पे चलता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ उन्नीस एम बी ही हुआ है डाउनलोड। तो थोड़ा वेट कर लेता हूँ गाइस, फिर फिर मैं दिखाऊंगा कि दोनों तरीक़ा से आपको जो भी आसानी से आप आपसे हो सके आप दोनों तरीक़ा अप्लाई करके वो जो new update है उसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं। साथ में जो भी आपको नया जो भी फीचर्स है उसका लाभ उठा सकते हैं, उसका लुत्फ़ उठा सकते हैं और उसको उस पर आप काम कर सकते हैं। जो वॉइस क्लब में अभी नया पॉलिसी आया है उसके उसके अंडर आप काम कर सकते हैं। सारा कुछ वहाँ आपको बहुत आसानी के साथ मिल रहा है गाइस। तो चलिए थोड़ा देर वेट कर लेते हैं। यहाँ पे तीस एम बी हो चुका है डाउनलोड। तो गाइस आप देख सकते हैं पूरी तरह से अब मुकम्मल डाउनलोड हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, तो यहाँ पर मैं बैक चला जाता हूँ। ओके ठीक है, मैं इस इस फाइल सबको हटा देता हूँ। ओके तो चलिए मैंने हटा दिया। उसके बाद मुझे क्या करना है, मेमोरी कार्ड या स्टोरेज में जाना है, फ़ोन स्टोरेज में। ओके तो मैंने फाइल मैनेजर पर क्लिक किया। उसके बाद मुझे क्या करना होगा, फ़ोन स्टोरेज पर मैं क्लिक करता हूँ। फिर जाकर आप देख सकते हैं कि रियल ईमो में मैंने सेव किया। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको जो आपने जहाँ डाउनलोड किया था, तो गाइज़ एप्लीकेशन पर सो गाइज़ मैं एप्लीकेशन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा ग्रुप स्पेस वाला तो था आईमो, वो यहाँ पर जो मैंने imo big group space से मैंने डाउनलोड किया था वो आई यहाँ पर आईमो सेव हो चुका है। कहाँ पर सेव हुआ आईमो, जिसमें सिर्फ आईएमओ लिखा होगा, आईमो ऐप, तो उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। यहाँ से आप चाहोगे तो इंस्टॉल कर सकते हो। ठीक है, तो अभी आपको इंस्टॉल नहीं करना। और फिर मैं आप दिख, आपको दिखाता हूँ टेलीग्राम में कहाँ पर सेव हुआ, जहाँ से आपने टेलीग्राम में डाउनलोड किया था। तो टेलीग्राम फाइल है तो फिर टेलीग्राम फाइल पर क्लिक करता हूँ, उसके बाद डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करता हूँ। फिर यहाँ पर लास्ट में देख सकते हैं फिफ्टी सेवन एम बी का यही चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन अभी आपको इंस्टॉल नहीं करना है। तो सबसे पहला काम क्या करना है, सबसे पहला काम आपको करना है कि जो रियल आईएमओ था, ये जो अपडेट वर्जन जो भी आया है वो आपको सिंपल आईएमओ या रियल आईएमओ इसको कहते हैं। तो इसको क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करके अनइंस्टॉल पर क्लिक करके अनइंस्टॉल कर देना है। तो गाइज यहाँ पर देख सकते हैं फाइनली अनइंस्टॉल हो चुका है। फिर उसके बाद क्या करना है, मुझे फाइल मैनेजर पे जाना है। तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन है, आप आईएमओ से भी आप आईमो से भी आप इंस्टॉल कर सकते हो यहाँ पर क्लिक करके, या फिर अगर आपको टेलीग्राम से करना है तो टेलीग्राम से भी आप कर सकते हो। टेलीग्राम फाइल में आए, उसके बाद फिर डॉक्यूमेंट्स में आए, फिर यहाँ पर देख सकते हैं आईमो का ऑप्शन। फिर आईमो का ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इंस्टॉल पर क्लिक करें। ये देखिए कुछ देर के अंदर में इंस्टॉल सक्सेसफुल हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंस्टॉल होने वाला है, जस्ट कुछ देर और वेट कर लें। तो यहाँ इंस्टॉल सक्सेसफुल आपको दिखने को मिलेगा। यहाँ पर डन और ओपन का ऑप्शन आ चुका है। तो गाइज़ यहाँ पर मैं डन कर देता हूँ। चलिए उसके बाद फिर मैं बाहर चलता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, ये जो आईमो रियल आईमो है इसे मैं ऊपर कर लेता हूँ। चलिए गाइज़ यहाँ पर आसानी के साथ मैं ऊपर कर लेता हूँ। उसके बाद फिर मैं आईमो पर क्लिक करता हूँ। तो गाइज़ मैं आईमो पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ता है, जो आपका आईमो नंबर था वो यहाँ पर आपको डालना होता है गाइज़। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर आईमो नंबर imo नंबर डालने के बाद मुझे ओके बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद देखें आप खुद ब खुद ये आईमो ओपन हो जाता है गाइज़। फिर आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर फाइनली आईमो ओपन हो चुका है। जो अपडेट वर्जन था मैंने उसे इंस्टॉल कर लिया है। कोई भी मुश्किल नहीं है आपको। आप चाहोगे तो आप टेलीग्राम से भी इंस्टॉल कर सकते हो, साथ में जो आईमो से ही आईमो से भी इंस्टॉल कर सकते हो गाइस। तो बहुत आसान सा ट्रिक्स है, इसको अपना लें। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं अभी यहाँ पर मेरा वॉइस क्लब शो नहीं कर रहा है, तो इसको क्या करें, फिर से इसको इसको ऐसे करके इसे ऊपर कर दें, ठीक है। फिर उसके बाद दोबारा इसको ओपन करें। उसके बाद देखते हैं यहाँ पर देख सकते हैं वॉइस क्लब शो करने लगा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मुझे न्यू फीचर्स का जो भी अपडेट है जो भी वो शो करने लगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइनली मुझे new update शो करने लगा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं माई रूम सारा कुछ यहाँ पर शो कर रहा है। और यहाँ पर देख सकते हैं कितना खूबसूरत सा देखने को मिल रहा है। जो पहला था वो आपको नहीं देखने को मिल रहा। और आप यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं जो आपका वॉइस रूम था उसका भी जो शक्ल था वो भी चेंज हो चुका है। तो गाइज़ मैं चलिए कोई वॉइस रूम पर चलता हूँ, मैं दिखाता हूँ आपको कि यहाँ पर वॉइस रूम का भी रंग चेंज हो चुका है गाइज़। तो यहाँ पर आपको दिखाते हैं हम, यहाँ पे देख सकते हैं।
यार इस पनौती को मारो कोई रिमो मारो इस पनौती को रिमो मारो आईडी बैन करा रहा था।
और ये लोग देखें कि वॉइस रूम का सारा सिस्टम चेंज हो चुका है।
साजन साजन में रिम, साजन में रिमो मार दूंगा मजाक नहीं कर रहा हूँ। आईडी।
तो मैंने दिखा दिया कि इंस्टॉल कैसे किया जाता है। और साथ में आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना मज़ेदार फीचर्स देखने को मिल रहा है गाइस। यहाँ पर आप देख सकते हो कि अपना ब्रॉड अगर आपको ओपन करना है तो यहाँ से आप खुद का ब्रॉड ओपन कर सकते हो। साथ में देख सकते हो यहाँ पर लॉक करने का ऑप्शन भी दिया हुआ है, टेक माइक का ऑप्शन दिया हुआ है। आप इस माइक पे भी जा सकते हो, आप इस माइक पे भी जा सकते हो, ये आपकी मर्ज़ी। उसके बाद गाइज आप देख सकते हो यहाँ से आप इनवाइट कर सकते हो। साथ में आपको माइक अगर ओपन करना है तो अनलॉक माइक पर आप क्लिक कर दें, आपका अनलॉक माइक हो जाएगा। तो ये रहा, इतना मस्त फीचर्स आपको देखने को यहाँ मिल रहा है गाइस। तो यहाँ पर आप चाहोगे तो टॉपिक भी चेंज कर सकते हो। फिर हम आपको अगले वीडियो के साथ पॉलिसी के साथ सारा कुछ मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए इतना ही काफ़ी है आपके लिए समझने के लिए। तो अगले वीडियो के साथ हम मिलते हैं, जब तक के लिए bye bye and take care, अपना ख्याल रखें। एंड एडवांस में आपको मैं हैप्पी इंडिपेंडेंस डे बोलता हूँ। आप खुश रहें। हिंदुस्तान जिंदाबाद।